तो आज सुबह मैं पार्लिमंट किया और मैंने स्पीकर से कहा कि मैं पार्लिमंट में बोलना चाहता हूँ, अपनी बात रखना चाहता हूँ, सरकार के शायद चार मंत्रियों ने, चार मंत्रियों ने मेरे उपर अरोप लगाया है, हाउस में अरोप लगाया है, तो मेरा हक है क कि मुझे पार्लिमंट हाउस में अपनी बात रखनी देनी चाहिए। क्लारिटी नहीं है, मगर मुझे नहीं लगता है कि मुझे बोलने देंगे। मैं हुपफुल हूँ कि कल मुझे बोलने दें। आज एक मिनट के अंदर मेरे आने के बाद एक मिनट के अंदर उन्होंने हाउस को अरजन कर दिया हुपफुल हूँ कि शायद कल मुझे बोलने दें क्योंकि मैं अपनी बात रखना चाहता हूँ मगर पक्का नहीं मालूँ आइडिया ये है कि जो मैंने भाषन कुछ दिन पहले पार्लिमंट हाउस में दिया अदानी जी के बारे में और जो नरेंदर मोदी जी और अदानी जी का रिष्टा है उसके बारे में मैंने सवाल पूछे उस भाषन को Parliament House में पूरा एक्सपंज कर दिया गया और उस भाषन में ऐसी कोई चीज नहीं थी जो पबलिक रेकोर्ड से मैंने नहीं निका ली अकबारों से, लोगों की स्टेट्मेंट से मैंने पूरा भाषन डिवेलप किया था और उसको एक्सपंज करती है ये पूरा मामला, डिस्ट्रैक्ट करने का मामला है सरकार और प्रधान मंत्री, जो अदानी जी का मुद्दा है उससे डरे हुए हैं और इसलिए उन्हें ने ये पूरा तमाशा प्रिपेर किया है और मुझे लगता है कि वो मुझे पार्लिमंट हाउस पे नहीं बोलने देंगे क्योंकि जो में सवाल है, वो अभी भी टेबल पे है अदानी जी और प्रधान मंत्री का रिष्टा क्या है जो डिफेंस कॉंट्रैक्स अदानी जी को दिये जा रहे हैं वो क्यूं दिये जा रहे हैं, जो स्री लंका में, बांगला देश में बात हुई है, वो क्यूं हुई किसने की, आस्ट्रेलिया में जो प्रधान मंत्री जी और स्टेट बैंक की चेर्मन और अदानी जी के साथ जो मीटिंग हुई, वो क्यूं हुई, उसमें क्या डिसकास तो ये सब सवाल हैं जो प्रधान मंत्री जवाब जिसके जवाब नहीं दे पारे हैं और ये मेन बात हैं मैं MP हूँ तो मेरी पहली responsibility पार्लोमें जवाब देने की है और मैं चाहता हूँ कि पार्लोमें जवाब देने के बार मैं आपके साथ detail में discussion करूँ मगर उससे पहले मैं detail मैं आपके साथ नहीं जाना चाहता हूँ कि वो as an MP वो हमारा platform है